एक टॉप में 600 वाट का एक स्पीकर और 400 वाट का एक स्पीकर, दोनों के साथ में लगाते हैं हम एक टॉप में, तो कैसा साउंड मिलेगा, अच्छा साउंड मिलेगा या नहीं, या फिर ख़राब साउंड मिलेगा। तो इसी टॉपिक पर हम आज बात करने वाले हैं कि अगर हमारे पास स्पीकर होता है, दो स्पीकर आपके पास है, और अगर आपके पास एक बड़ा स्पीकर है और एक छोटा स्पीकर है, मतलब कि वोल्टेज जो है इसका कम ज़्यादा है, एक का ज़्यादा है और एक का कम है। जैसे कि एग्जांपल के लिए एक स्पीकर आपके पास 600 वाट का है और एक स्पीकर है आपके पास 400 वाट का, तो क्या हम एक टॉप में 15 इंची का डुअल टॉप में हम इसको लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते, कैसा साउंड मिलेगा, ये सारी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो का एंड तक देखते रहिएगा, काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए। और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को ऑल में सेट कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Dj Rock channel. So guys, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं स्पीकर्स के ऊपर और टॉप के ऊपर। जैसे कि हमारा टॉपिक है एक बड़ा स्पीकर और एक छोटा स्पीकर एक ही टॉप में हम लगाएंगे तो कैसा साउंड मिलेगा। सो, पहले मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा, फिर आप समझने में आपको काफ़ी आसानी होगी। और कुछ यहाँ पर पॉइंट भी आपको बताने वाला हूँ कि आपको स्पीकर्स कैसे मैचिंग करके लगाने हैं। सो, पहले हम स्पीकर के ऊपर आ जाते हैं। सो गाइज, यहाँ पर देखिए आपके पास एक 600 वाट का स्पीकर होता है एग्जाम्पल के लिए, और एक स्पीकर होता है 400 वाट का, और दोनों को हम एक टॉप में लगा देते हैं तो साउंड जो है सही आपको नहीं मिलने वाला। क्योंकि गाइज यहाँ पर देखिए स्पीकर्स का जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स होता है, फ्रीक्वेंसी जो स्पीकर का होता है वो कम ज़्यादा होता है। जैसे कि अगर आपके पास 600 वाट का स्पीकर है तो उसका हो सकता है 2000 हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी तक ही आपका सपोर्ट करता हो, या फिर 2500 का फ्रीक्वेंसी सपोर्ट करता हो। और वहीं अगर आपके पास 400 वाट का स्पीकर है तो उसमें आपका होगा 3000 हर्ट्ज आपका सपोर्ट करेगा, या फिर 3500 जो है हर्ट्ज आपका सपोर्ट कर रहा होगा स्पीकर का। तो यहाँ पर जो है आपका जो फ्रीक्वेंसी है मैचिंग नहीं होता, मतलब कि एक ही टॉप में अगर आप लगाते हैं तो बेस एक स्पीकर बेस बनाएगा और एक स्पीकर जो है मिड और हाई बनाएगा। तो इस टाइप से मैचिंग साउंड आपको जो है थ्रो अच्छे से नहीं निकाल के देगा। अगर यही अगर आप स्पीकर सेम वाटेज का लगाते हैं, जैसे कि 400 वाट प्लस 400 वाट, या फिर सेम मतलब बड़ा स्पीकर लगाते हैं जैसे कि 600 प्लस 600, तो आपको काफ़ी अच्छा साउंड मिलेगा। अगर आप 600 प्लस 600 लगाते हैं तो आपका बेस और मिड काफ़ी अच्छा मिलेगा, और 400 प्लस 400 लगाते हैं तो आपको जो है मिड और हाई काफ़ी अच्छा मिलेगा और बेस भी आपको हल्का मिल जाएगा। जैसा कि आपका स्पीकर का फ्रीक्वेंसी जैसा रहेगा उसी टाइप से आपको रिस्पॉन्स देखने को मिल जाएगा।
सो, यहाँ पर एक एग्जांपल मैं आपको बताने की कोशिश करूँ, जैसे कि दोस्तों आपके पास एक बाइक है और आपके बाइक में दो जो है आपका रिन होता है या फिर हम टायर बोलते हैं, चक्का बोल लेते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए आपके बाइक में दो चक्का है, अगर आप एक चक्के को आगे वाला है उसको हम छोटा लगा देते हैं और पीछे वाले को जो है उसको बड़ा लगा देते हैं, मतलब कि बड़ा चक्का है एक पीछे वाला और एक जो है आगे का चक्का है वो छोटा है, तो उसको हम चलाएंगे तो कैसा चलेगा? तो सही से नहीं चलेगा, सही से वर्क नहीं करेगा। उसी टाइप से स्पीकर्स में ही है, अगर आप एक बड़ा लगाते हैं और एक छोटा लगाते हैं तो आपका जो है स्पीकर का अच्छा साउंड नहीं निकाल के आएगा, क्योंकि अलग अलग स्पीकर का अलग अलग फ्रीक्वेंसी होता है, सपोर्ट होता है। तो फ्रीक्वेंसी सपोर्ट जो है उसका कम होगा, मतलब जितने ज़्यादा वाटेज का स्पीकर आप लेंगे उसका उतना ही फ्रीक्वेंसी कम उसका सपोर्ट करेगा, और जितने कम वाटेज का स्पीकर लेंगे उसका फ्रीक्वेंसी उतना ही ज़्यादा सपोर्ट रहेगा। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आप टॉप बनाते हैं, डुअल टॉप बनाते हैं, तो आप सेम स्पीकर का ही यूज़ करिए, 600 या फिर 600 का यूज़ करिए, या फिर 400 वाट का डुअल यूज़ करिए, या फिर 300 वाट का डुअल यूज़ करिए। जैसा भी आपको यूज़ करना है सेम वाटेज का स्पीकर लीजिए जो कि आपको सही साउंड दे सके। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, Share करिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।